अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ चिकन आलू के सालन की रेसिपी। ये हमने let's start it, हम रेसिपी देखते हैं कि कैसे बनती है, मेरे स्टाइल में कैसे सालन बनाती हूँ मैं। ये मैंने लहसुन अदरक लिया है, one teaspoon one table spoon के करीब हमने इसको पी, पीस लेंगे लहसुन अदरक को। दो प्याज लिए थे, एक टमाटर लिया था, कट कर लिए थे। अब हम ऑयल लिया है हमने वन स्पून भर के। अब हम प्याज को फ्राई कर लेंगे अच्छे से, गोल्डन ब्राउन करके प्याज को हम निकाल लेंगे बाहर। जो मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और फॉलो कीजिए मेरे चैनल को। मेरी नई नई रेसिपीज़ ताकि आप लोग तक बासानी पहुंच सके। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। ये हमने टमाटर का पेस्ट बना लिया, ये लहसुन अदरक पीस लिया था हमने, चार से तीन से चार जवे लिए थे हमने लहसुन के और दो टुकड़े लिए थे अदरक के। ये हमने देखें प्याज भी फ्राई कर लिए अच्छे से। ये हमारा चिकन है, ये हमने प्याज फ्राई करके निकाली है ऑयल में से। अभी हमने चिकन फ्राई करेंगे ऑयल के अंदर, अच्छा सा गोल्डन ब्राउन होने तक हम फ्राई करेंगे चिकन को। मेरे चैनल को ज़रूर सपोर्ट करें, मुझे सपोर्ट करें, मुझे लाइक लाइक एक एक लाइक ज़रूर किया करें मेरी रेसिपीज़ देख के, ताकि मुझे पता चलते रहे कौन मुझे कौन कौन मेरी रेसिपी देख रहा है। आप लोग ज़रूर एक लाइक किया करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, शेयर भी करें। इस तरह से मुर्गी आलू का सालन बहुत मज़ेदार बनता है और ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरी रेसिपीज़ से। ये अच्छे से चिकन हमने फ्राई कर लिया है, देखें गोल्डन ब्राउन हो रही है चिकन अच्छे से। और ऑयल ते, तेज़ आंच में इसको फ्राई करना है, नहीं तो कम आंच होगी तो ये ऑयल पानी छोड़ पानी छोड़ देगी चिकन। ये हमने इसका फ्लेम ऑन तेज़ किया हुआ है ताकि ये अच्छे से फ्राई हो जाए और पानी ना छोड़े। आप लोग अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें कि मेरी रेसिपीज़ आप लोगों को कैसी लगती हैं। ये हमने लहसुन अदरक डाल दिया इसमें, जो हमने पीसा था लहसुन अदरक। अब अच्छे से लहसुन अदरक में सौते करेंगे इसको। अभी हमने मसाले ले लिए हैं, ये हमने डेढ़ टेबल स्पून लाल पिसी हुई मिर्च ली है टी स्पून, हमने ज़ीरा लिया है वन टीस्पून, ये गरम मसाले लिए हैं हमने सारे, और नमक लिया है हस्ब ज़ायका, ये धनिया लिया है पिसा हुआ हाफ़ टी स्पून, हल्दी भी हाफ़ टी स्पून लिए हमने। अब ये सारे मसाले हम इसमें ऐड कर देंगे अच्छे से और इसको भूनेंगे फिर उसके बाद मसाले डाल के अच्छे से।
नमक मैंने वन टीस्पून लिया है, आप लोग अपने टेस्ट अकॉर्डिंग ले सकते हैं नमक। इस तरह सालन की वाला सालन बनाने से टेस्ट बहुत अच्छा आता है, बहुत मज़े का सालन बनता है इस तरीके से। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इस तरह से बनाइएगा ज़रूर। ये हमने टमाटर जो पेस्ट बनाया था, ये हमने टमाटर डाल दिए इसमें। अब हम अच्छे से इसको भून लिया है। अब हम इसमें पानी डालेंगे हाफ़ प्याली। पानी डाल के हम इसको चिकन गलने तक, मसाले अच्छे तरीके से पकने तक रख देंगे, ताकि अच्छे से मसाले भी पक जाएं और चिकन भी गल जाए हमारा। ये हमने दही लिया था हाफ प्याली। ये हमने प्याज जो फ्राई किए थे वो हमने पीस लिए हैं अच्छे से। ये हमने आलू लिए हैं, एक आलू लिया था हमने, और हरा धनिया, हरी मिर्चें, दो हरी मिर्चें लिए हैं हमने ऊपर से गार्निशिंग डालने के लिए। अब ये हम इसमें दही ले लेंगे। हमने कम से कम फोर टेबल स्पून हमने दही लिया था, क्योंकि सालन में टमाटर भी है तो इसलिए दही थोड़ा कम लेंगे ताकि खट्टा ना हो ज़्यादा सालन। ये देखें वन टीस्पून, ये हाफ़ टी स्पून गरम मसाला लिया है मैंने। ये हमने प्याज और दही में ही ऐड कर लिया है। ये अच्छा सा देखें दही का इसमें पेस्ट बन गया है। प्याज का पेस्ट पीस ली थी प्याज तो अच्छे से पेस्ट बना लिया मैंने इसका। अब ये मैं इसको दही में मिक्स करके अब मैं सालन में ऐड कर दूँगी ये। इस तरह से थोड़ा डिफरेंट टेस्ट आता है बनाने में और अच्छा लगता है खाने में भी। देखिए हमने पानी ऐड करके रखा था, अब ये थोड़ा सा पानी हल्का सा इसका ड्राई हो गया। अब ये हम इसमें दही और ये डाल के छोड़ देंगे मसाला, ताकि अच्छे से ये भी पक जाए इसमें साथ में। ये डालने के बाद हम इसको इतना पकाएंगे कि अच्छे से चिकन हमारा हाफ डन तो हो चुका है, और फिर इसको छोड़ देंगे ताकि ये प्याज भी इसमें अच्छे से पक जाए, दही भी, दही का भी पानी है, दही भी है, प्याज दही सब चीज़ें अच्छे से पक जाएँ। अब देखें हमने अच्छे तरीके से पका लिया था इसको, दस मिनट पकाया था ऑलमोस्ट। अब ये पक चुका है। अब ये देखें हमारी ग्रेवी बिल्कुल भून लेंगे हम सालन को। ये हमारा सालन मसाले ने ऑयल छोड़ दिया है। अब हम इसको अच्छे से भूनेंगे, इसमें आलू डालेंगे, आलू डाल के हरी मिर्ची डाल के इसको अच्छे से भून लेंगे।
आप इसको चिकन आलू का सालन कह सकते हैं, शोरबे वाला, या आप इसको कढ़ी कह सकते हैं, जो चिकन की कढ़ी पकती है। ये देखिए हमने आलू और हरी मिर्च ऐड कर दी हैं। अभी अच्छे से हम इसको भून लेंगे। आलू आप लोग मर्ज़ी के मुताबिक है, आलू अगर डालना चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो नहीं। अक्सर बच्चों को आलू बहुत पसंद होते हैं तो आलू यही कि अच्छे लगते हैं सालन में। अब ये अच्छे से भून गया है सालन। अब ये हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। ये मैंने वन ग्लास पानी ऐड किया था क्योंकि अभी आलू हमारे कच्चे हैं बिल्कुल, तो इसलिए आलू गलेंगे इसमें, अच्छे से गल जाएंगे। और फिर उसके हिसाब से अपने आप जितनी आपको रिक्वायर्ड है उतनी ग्रेवी रख सकते हैं आप लोग। अगर चावल से खानी है तो फिर ज़्यादा ग्रेवी सही रहती है, अगर रोटी से खानी है तो अच्छी कम कम ग्रेवी सही रहती है। क्योंकि मैंने चावल के साथ बनाए थे तो इसलिए मैंने ग्रेवी सही रखी थी, इसकी अच्छी यानी ज़्यादा ग्रेवी रखी थी। अब इसी में ही आलू गल जाएंगे और अच्छे से पक जाएगा। ये देखें हमारा सालन गल गया है आलू। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो ज़रूर एक लाइक कीजिएगा, subscribe कीजिएगा मेरे चैनल को। ये हमने हरा धनिया हरा धनिया डाल दिया, हमने हरा धनिया गार्निश कर दिया इस पर। हमारा सालन बिल्कुल रेडी है। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा मेरी रेसिपी देख के। अल्लाह हाफिज़। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा बहुत सारा। अल्लाह हाफिज़।